हिमाचल प्रदेश घूमने के लिए हर किसी की ड्रीम डेस्टिनेशन होगी, चाहे वो कॉलेज में लंगोटिया यारों का ट्रिप बन रहा होगा या फिर फैमिली में कोई बजट ट्रिप बना रहा होगा, हिमाचल प्रदेश उन सब की लिस्ट में शामिल होगा। तो अब आप अपना बैग पैक करके हिमाचल प्रदेश तो पहुँच गए, आपने हिमाचल प्रदेश घूम फिर भी लिया, लेकिन आपके माइंड में एक चीज़ आ रही होगी कि हिमाचल प्रदेश से ऐसी क्या चीज़ लेकर जाएँ जो आपके ट्रिप को मेमोरेबल बना दे। तो चिंता करने की कोई बात नहीं है, आपका दोस्त Aman हिमाचली आज आपको ये सब बताने के लिए ही यहाँ पर आया है कि आप हिमाचल में घूमते वक्त क्या-क्या खरीद सकते हैं और अपने ट्रिप को मेमोरेबल बना सकते हैं। सो गाइज, आज मैं आपको हिमाचल प्रदेश की कुछ एक फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशंस में की जाने वाली शॉपिंग के बारे में बताऊंगा कि वहां से आप कौन-कौन सी चीज़ें खरीद सकते हैं और अपने ट्रिप को यादगार बना सकते हैं। लाइक जैसे हम किसी होलिस्टिक प्लेस में जाते हैं तो वहाँ से हम एक मेमोरेबल चीज़ लेकर जाते हैं जिसको हम अपने शोकेस में रखते हैं या अपने टेबल पर रखते हैं या किसी वॉल पे लगाते हैं, और जब भी हम उस चीज़ को देखते हैं तो वो ट्रिप हमारे माइंड में आ जाता है कि हम फलानी जगह गए थे और हमने वहाँ इसे ख़रीदा है। तो उसी तरह से अगर आप हिमाचल की कोई भी चीज़ लेकर अपने साथ जाते हैं तो वो आपके हिमाचली ट्रिप को मेमोरेबल बनाएगा, उसको यादगार बनाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं the queen of hills and the capital city of Himachal Pradesh Shimla कि जब आप शिमला में घूमने का आनंद ले रहे हों तो आप घूमने के साथ साथ कौन सी चीज़ें खरीद सकते हैं और कौन-कौन से एम्पोरियम्स काफ़ी फेमस हैं। तो डिटेल में आपको बताऊंगा कि आप कौन-कौन सी चीज़ें खरीद सकते हैं। तो अगर आप शिमला घूम रहे हैं तो आप माल रोड एक्सप्लोर कीजिए। माल रोड पे आपको बहुत सा सामान दिखेगा, लाइक आपको हिमाचली कल्चर से रिलेटेड बहुत सी चीज़ें मिलेंगी जिनमें से हिमाचल की कुल्लू शॉल होगी, किन्नौरी शॉल होगी, हिमाचली कैप होगी, तिब्बतियन ज्वेलरी होगी एंड तिब्बतियन कल्चर के जो कारपेट्स होते हैं वो भी आपको मिल सकते हैं। इसके अलावा आपको हिमाचल के ट्रेडिशन से जुड़ा बहुत सा सामान आपको माल रोड पे मिलेगा। इसके अलावा आप शिमला के लक्कड़ बाज़ार को एक्सप्लोर कर सकते हैं, वहाँ पर आपको वुडन का ही पूरा सामान मिलेगा। लक्कड़ बाज़ार के अलावा आप शिमला का लोअर बाज़ार एक्सप्लोर कर सकते हैं, मिडिल बाज़ार एक्सप्लोर कर सकते हैं और बहुत से एम्पोरियम्स काफ़ी फेमस हैं। अगर आप शिमला विजिट करते हैं तो आपको वहाँ पर जाकर पता चल जाएगा कि कहाँ कहाँ से आप शॉपिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आपको हैंडमेड वुलन गारमेंट्स भी मिल जाएंगे जो कि हिमाचल के काफ़ी फेमस हैं और हिमाचल से रिलेटेड बहुत सा सामान आपको वहाँ पे मिलेगा, क्योंकि कैपिटल सिटी है हिमाचल प्रदेश की शिमला, तो पूरे हिमाचल का वहाँ पर सामान जाता है, पूरा ट्रेडिशन वहाँ पर जाता है। तो आप उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं और वहाँ से आप एक मेमोरेबल चीज़ अपने साथ लेकर जा सकते हैं। सो, दोस्तों, शिमला घूमने के बाद अब बात करते हैं कुल्लू की। अगर आप कुल्लू विजिट पर गए हैं और कुल्लू जाकर आपने कुल्लू कैप नहीं खरीदी या कुल्लू शॉल नहीं खरीदी तो आपने कुछ नहीं खरीदा।
बाय the way मैंने किन्नौरी कैप पहनी है। कुल्लू कैप भी बहुत अच्छी है, बहुत फ़ेमस कैप है हिमाचल प्रदेश की और कुल्लू शॉल भी काफ़ी फ़ेमस है। वर्ल्ड वाइड इसकी डिमांड है। तो आप अगर कुल्लू विज़िट पे हैं तो आप कुल्लू में कुल्लू शॉल और कुल्लू कैप खरीद सकते हैं। इसके अलावा आपको कुल्लू में फ्रूट जैम्स मिलेंगे, लाइक एप्पल के, एप्पल से जो बना जैम होता है वो काफ़ी फेमस है उधर का। और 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 अचार भी मिल सकते हैं आपको। और कुल्लू में शॉपिंग करने के लिए आपको Sultanpur market and Tibetan market काफ़ी फ़ेमस डेस्टिनेशन रहेंगी आपके लिए। वहाँ पर आप अपनी जेब ढीली कर सकते हैं और अपने कुल्लू ट्रिप को मेमोरेबल बना सकते हैं। कुल्लू घूमने के बाद अब हम अपनी गाड़ी लेकर चलते हैं मनाली की ओर और करते हैं मनाली एक्सप्लोर। सो गाइज़, अगर आप मनाली विजिट पर आए हैं और आपने मनाली का माल रोड नहीं घूमा तो आपने कुछ नहीं घूमा, और माल रोड में आकर आपने शॉपिंग नहीं की तो आपने कुछ नहीं खरीदा। सो एक चीज़ आपको मैं क्लियर कर दूं कि आपको हिमाचल की हर एक मेन मार्केट में हिमाचली हैंडलूम के प्रोडक्ट्स मिलेंगे, लाइक कैप्स, सोल्स एंड जो कमरियाँ होती हैं, स्वेटर होते हैं, पूलांस होती हैं, और जितना भी हिमाचली हैंडलूम के प्रोडक्ट्स होते हैं वो आपको हिमाचल की हर एक मेन मार्केट में मिलेंगे। और मनाली में भी आपको ऐसे ही सेम प्रोडक्ट्स मिलेंगे, तो आप मनाली में अपनी जेब ढीली कर सकते हैं और थोड़े खर्चीले बन सकते हैं। So you can explore Manali Mall Road, जो आपकी शॉपिंग के लिए काफ़ी सूटेबल रहेगा। तो दोस्तों चलो अब आपको धर्मशाला में शॉपिंग करवाता हूँ। तो अगर आप धर्मशाला घूम रहे हैं तो वहाँ पर आपको मिक्सचर मिलेगा शॉपिंग का, like Himachali culture plus Tibetan culture plus Buddhist culture, क्योंकि यहाँ पर बुद्धिस्ट भी हैं, तिब्बतियन भी हैं, तो यहाँ पर आपको पूरा ये मिक्सचर मिलेगा कल्चर का। तो हिमाचली भी मिलेगा आपको, तिब्बतियन में आपको like Tibetan carpets, Tibetan jewellery and जो बुद्धिस्ट कल्चर है उसमें आपको पीस से रिलेटेड सामान मिलेंगे, क्योंकि हिमाचल का जो धर्मशाला है वो पीस के लिए जाना जाता है। तो अगर आपको मेडिटेशन से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट्स खरीदने हैं तो आप धर्मशाला का मैकलोडगंज एंड धर्मकोट मार्केट आप विजिट कर सकते हैं। धर्मकोट जो विलेज है वहाँ पर आपको बहुत से ऐसे प्रोडक्ट्स मिलेंगे जो आपको मेडिटेशन में आपकी हेल्प करेंगे और आप यहाँ से वो प्रोडक्ट्स खरीद सकते हैं। आप मैकलोडगंज मार्केट भी एक्सप्लोर कर सकते हैं, भागसुनाग मार्केट भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगर आप बुद्धिस्ट जो टेंपल है उनका उस पे, उस रास्ते पे हैं तो आपको उस रास्ते पे भी बहुत से प्रोडक्ट्स मिलेंगे Tibetan, Himachali plus Buddhist culture के। So you can explore McLeodganj also. So दोस्तों ये थी मेरी आज की छोटी सी कोशिश। होप सो आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को थम्स अप करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो इसी तरह से वीडियोज़ चैनल पर आती रहेंगी। ज़रूरत है आपकी सपोर्ट की, तो ऐसे ही अपना प्यार बरसाए रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, bye bye.